नमस्कार साथियों, आज हम आपसे विभिन्न मुद्दों पर बात करने आए हैं। अगर आप भी यूपीटीईटी के रिजल्ट से प्रभावित हैं, कॉमन अंकों से प्रभावित हैं, आखिर जो अगला यूपी टेट है वो कब होगा, सीटेट कब होगा, शिक्षक भर्ती का जो आह्वान है वो आखिर योगी सरकार कब करेगी, अगर इन सब मुद्दों से आप प्रभावित हैं तो वीडियो पर बिल्कुल अंत तक बने रहिएगा, एक एक पॉइंट आपका क्लियर होगा। देखिए, अगर बात करें यूपीटीईटी का जो रिजल्ट है, इसमें कई प्रश्न इस बार के प्रश्न जो है वो विवाद के साए में नजर आए, आपको पता ही है, क्योंकि जो इस बार का यूपीटीईटी है वो 2017 के प्रश्नों का जो रिपीटिशंस का मामला है उसको लेकर कोर्ट जा पहुंचा है और लगभग तीन से चार प्रश्नों पर जो है वो गंभीर पेचीदा पॉइंट फंसे हुए हैं। हालांकि जो कोर्ट में आपत्ति लगी है वो छः प्रश्नों पर लगी है, लेकिन आपको बता दें 2017 में इन्हीं प्रश्नों पर हाई कोर्ट में जब चैलेंज किया गया था तो तीन अंक सभी को समान रूप से यानी कि कॉमन दिए गए थे। तो अगर आपका यूपीटीईटी दो से तीन नंबरों से रुका हुआ है तो आप तनिक भी परेशान ना होइए, आपका यूपीटीईटी का जो रिजल्ट है वो जो है वो पास का होगा। और दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि जो इसकी तारीख है वो 12 मई को लगी हुई है और इसी 12 मई को इसका जो केस है हो सकता है कि डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाए, यानी कि अंतिम पायदान पर रखा जाए। अब बात कर लेते हैं कि आखिर क्या सीटीईटी का जो जुलाई का एग्ज़ाम है उसका नोटिफिकेशन कब आएगा। तो बता दें कि 15 मई के आसपास CTET JULY 2022 का जो नोटिफिकेशन है वो आउट हो जाएगा और जो सीटेट का जुलाई का जो पैटर्न है एग्ज़ाम का उसका सिलेबस भी जल्द ही जारी किया जाएगा। अब बात करते हैं कि आखिर नया यूपीटीईटी का जो आयोजन है वो सरकार कब तक कराएगी। तो बता दें जो शिक्षक भर्ती से आने से पहले एक बार यूपीटीईटी का आयोजन सरकार और कराएगी। मैं आपको बता दूं क्योंकि शिक्षक भर्ती की अभी कोई सुगबुगाहट कहीं से भी दिखाई नहीं पड़ रही है। अगर बात करें शिक्षक भर्ती में भी क्या देरी है, तो सबसे पहले जो जूनियर एडिट का अट्ठारह पदों का जो शिक्षक भर्ती का विज्ञापन था उसको अभी तक सरकार ने, शासन ने क्लियर नहीं कर पाई है। आपको पता ही है वो भी अभी पेज फंसा हुआ है। और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो आरक्षण सूची का घोटाला था उसके संदर्भ में जो अड़सठ सौ सूची जारी की गई है शासन स्तर पर, उस पर भी अभी भी कुछ नहीं हो पाया है, वो सब मामला भी अभी लंबित है। तो कहीं ना कहीं सरकार की ये मंशा है कि ये पुराने जितने पेचीदा मामले हैं उनको सॉल्व किया जाए और उसके बाद एक नई प्राथमिक स्तर पर शिक्षक भर्ती लाई जाए।
हालांकि मैं आपको बता दूं कि अभी इन शिक्षक भर्ती में थोड़ा टाइम लगेगा और जैसे जैसे ये टाइम ज़्यादा हो रहा है तो उसके बाद जो नया बीटीसी बैच हो, डीएलएड हो, बीएड हो, उन सब के अभ्यर्थी ये मांग करेंगे कि साहब एक बार यूपीटीईटी का आयोजन और करा लिया जाए। तो इस तरह मैं आपको बता दूं कि शिक्षक भर्ती आने से पहले एक बार और जो है यूपीटीईटी का आयोजन सरकार करा लेगी। और यूपीटीईटी का जो NOTIFICATION है अगर उसकी बात की जाए तो जून से JULY में शासन इस पर मंथन के बाद जो है प्रस्ताव बनाकर भेज देगा पीएनपी सचिव। और जो इसका यूपीटीईटी है वो आप मान लीजिए इसके फॉर्म जो है अगस्त या सितंबर से फिल होना शुरू हो जाएंगे और अक्टूबर और नवंबर में नया टीटी संपादित करा लेगी सरकार। तो मैं आपको बता दूं इस नए यूपी टेट के बाद ही शिक्षक भर्ती की जो आस है वो जगेगी। उम्मीद करता हूं कि आपके एक एक पॉइंट क्लियर हुए होंगे। अगर अभी भी कोई पॉइंट आपके दिमाग में उपज रहा है जिसका उत्तर आपको जानना है तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर छाप दीजिएगा, हम उसका डिटेल में आपको मैसेज के द्वारा रिप्लाई ज़रूर करेंगे। लेकिन अगर आपका यूपीटीईटी 2-3 नंबर से रुका हुआ है तो आप सुपर टेट की तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि 2 से 3 अंक अभी इस बार की यूपीटीईटी के रिजल्ट में बढ़ने बिल्कुल तय हैं, क्योंकि कई प्रश्न ऐसे हैं जो बिल्कुल संदेह के घेरे में हैं। कई प्रश्नों के उत्तर पीएनपी सचिव ने बदल दिए हैं, जो कि रिवाइज उत्तरमाला थी, जो कि कहीं ना कहीं गलत है, क्योंकि आपने जो पहले आंसर की थी दी थी उसी के तर्ज पर नई आंसर की में अगर आपका कोई और विकल्प सही होता है तो अभी तक यही किया जाता था, उसके साथ एक विकल्प को और सही मान लिया जाता था। लेकिन कहीं ना कहीं पेचीदा मामला है। जब 2017 में इन प्रश्नों को कोर्ट में ले जाया गया था तो कोर्ट ने सीधे टिप्पणी कर दी थी कि भविष्य में आने वाले यूपीटीईटी के किसी भी एग्जाम में इन प्रश्नों को रिपीट नहीं किया जाएगा, नोट रखिएगा। लेकिन सरकार ने इसको रिपीट करवा दिया, पीएनपी सचिव ने रिपीट करवाया, तो कहीं ना कहीं यह पेचीदा मामला है और इस पर हाई कोर्ट ने लताड़ लगाई है, जवाब मांग लिया है पीएनपी से, उन्होंने अपना फाइल कर दिया है उत्तर। मैं आपको बता दूं 3 अंक इसमें कॉमन सभी को मिलेंगे। और जो CTET है वो JULY वाला, उसका NOTIFICATION आपको अप्रैल के दूसरे सप्ताह तक हर हाल में देखने को मिल जाएगा। और शिक्षक भर्ती के पहले आपको एक बार और यूपी टेट हो जाएगा, ये भी आप नोट कर डाउन कर लीजिएगा। JULY में उसका NOTIFICATION आउट होगा, अगस्त में फार्म लिए जाएंगे और अक्टूबर या नवंबर में नया यूपी टेट का जो आयोजन है वो सरकार करा लेगी। और उसी के बाद जैसे ही लोकसभा चुनाव नियरेस्ट आएगा उसके बाद ही शिक्षक भर्ती का आह्वान जो है वो सरकार द्वारा किया जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि शिक्षक भर्ती को लाकर सरकार कहीं ना कहीं अपनी वोट बैंक को बढ़ाने का प्रयास करेगी। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर अभी भी आपके कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिएगा, आपके एक एक डाउट का उत्तर देने का मैं प्रयास करूंगा। वीडियो पर पहली बार जितने भी लोग आए हैं, अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को फ्रेंड सर्किल में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। थैंक यू, मिलेंगे जल्द ही आपसे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। Thanks for watching my video.